मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलना चाहता हूं क्योंकि अभी हम कार्यकर्ता का मीटिंग करके यहाँ पर आए हैं। फिर कोई भी मीटिंग मीडिया के दर्शन के बगैर पूरी नहीं होती, इसीलिए हम हम ये बताना चाहते हैं कि हम और Rahul Gandhi जी जो पहली दौरे की मीटिंग यहाँ पर जो रखी है, आने वाले चुनाव में किस तरीके से हमारे कार्यकर्ता लड़ना चाहिए और उनके क्या विचार है, उनको पूछ के आगे कदम हमको रखना है। और जो गठबंधन भी होगा तो कैसा होगा, उसके लिए भी हमारे जो लोकल लीडर्स हैं वो जो सलाह देंगे उस पर हम काम कर रहे हैं और हमारे लोग उसमें कामयाब होंगे। और राहुल जी इंटरेस्टेड है कि Jammu Kashmir में हम सभी एक होके लड़े, इवन अपोजिशन को भी साथ लेकर हम आगे बढ़ना चाहते हैं और इसमें कामयाबी भी हमको हासिल हुई है। जब इंडिया गठबंधन हमने बनाया है तो राहुल जी ने सभी नेताओं को बुला बुला कर बात किया और हमने उसका रिजल्ट भी देखा। और आप सबको मालूम है कि इंडिया गठबंधन एक डिक्टेटर को सत्ता में संपूर्ण बहुमत से आने में रोका, यही बहुत बड़ी कामयाबी इंडिया गठबंधन की है। और आज वो परेशान है और इसीलिए तो आप देखे होंगे दो तीन कानून जो वो पास कर लेना चाहते थे, उसको जब अपोजिशन आया तो उन्होंने वापस लिया या तो जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को भेजा। एक तो आपको मालूम है वक्फ बोर्ड का वो अमेंडमेंट के लिए सभी ने जब डट के उसको विरोध किया तो तब वो इसको ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को गया और इसको पहली आवाज उठाने वाले Rahul Gandhi ji. Second, lateral entry, यानी सब कुछ उनके हाथ में इससे पहले भी करते हुए आए थे, क्योंकि उनको ब्रूट मेजॉरिटी आपने दी थी, यानी देश के लोगों ने। उस ब्रूट मेजॉरिटी का फायदा उठाकर उन्होंने बहुत कुछ गलत कामें की। किसानों के खिलाफ तीन कानून, मजदूरों के खिलाफ चार कानून, हर एक कानून को जो लोगों को जिसका फायदा नहीं होता उन कानून को उन्होंने पास कर लिया। स्टैंडिंग कमेटी में नहीं भेजा, पार्लियामेंट्री जॉइंट कमेटी को नहीं भेजा, किसको भी नहीं, वो तो उन्होंने काम किया। और यहाँ तक जो वायदे Jammu Kashmir के लिए उन्होंने इलेक्शन से पहले किए थे, उस वो एक वायदे भी उन्होंने पूरे नहीं किए। सारे जुमले, सच्ची भी वो जुमले खुद ही बोले कि ये जो होम मिनिस्टर उनके शाह ने बोला कि भाई दो करोड़ नौकरियां देना और जो किसानों के लिए एमएसपी देना और पंद्रह करोड़ पंद्रह लाख रुपए काला धन बाहर से लाके हर एक के जेब में डालेंगे, ये सब जुमले थे, उन्होंने ही बोला। अब जुमले यहाँ भी जुमले बोल के गए हैं, इसीलिए हमारी पार्टी तय की, राहुल जी के नेतृत्व में हमने ये कदम उठाया है कि Kashmir को Statehood हम दिलाएंगे, हम उसके लिए Statehood के लिए पूरा वायदा करते हैं कि हम काम करेंगे। और ये जो उन्होंने, जैसा अभी राहुल जी ने बताया था उधर, कि आज तक संविधान में जो भी यूटीज हुए हैं वो यूटीज से Statehood बना है, स्टेट्स बने हैं, लेकिन स्टेट से यूटी नहीं बना। इन्होंने Jammu Kashmir स्टेट था, इसको उन्होंने यूनियन टेरिटरी बनाया और बना के किसी को कोई हक नहीं। उन्होंने ये आज यहाँ काउंसिल नहीं है, assembly नहीं है, पंचायत नहीं है, म्युनिसिपालिटी नहीं है। लोग इतने दिन से जो जहाँ जमहूरियत होती है उस जमहूरियत को हिफाजत करने के बजाय इन्होंने तोड़ना सीखा और आज तक इलेक्शन नहीं हुआ। वो अब इलेक्शन अनाउंस किए हैं, वो इसलिए किए हैं कि सुप्रीम कोर्ट का डायरेक्शन था कि थर्टीएथ दिसंबर हाँ सितंबर के अंदर आप चुनाव कराना चाहिए। तब इनके आंखें खुले और आज वो लोग अनाउंस करके लोग चुनाव के तरफ चले हैं। लेकिन एक बात बताना चाहता हूं, आप लाख कोशिश करो बीजेपी वाले या मोदी साहब, आप कभी इसमें सक्सेस होने वाले नहीं हैं और लोगों को दबा के नहीं रख सकते, उनके वॉइस को भी नहीं दबा सकते। और जमहूरियत में आवाज़ जो होती है वो लोगों की होती है और लोगों के आवाज़ को हम बराबर साथ देंगे और लोगों के साथ रहेंगे। और Jammu Kashmir के लोगों की जो आशाएं हैं, आकांक्षाएं जो है, उसके साथ हम कंधे को कंधा लगाकर लड़ेंगे, ये हमारा वायदा है। इसीलिए ये बात बताने के लिए हम आपके पास आए हैं और खासकर जो भी यहाँ पर के जन जंगल ज़मीन की आ, बात है, वो सब के लिए हम लड़ना चाहते हैं और वो लोग सभी चीज़ें आपसे छीनना चाहते हैं। अब हम छीनने नहीं देंगे, हम आपके साथ खड़े होंगे। अनएम्प्लॉयमेंट इतना बढ़ रहा है, लाखों वैकेंसीज यहाँ स्टेट में खाली है, वो वैकेंसीज नहीं भर रहे। जो भरे हुए वैकेंसीज है उनको टेम्पररी कर रहे हैं, डेली वेजेस कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे कर रहे हैं। तो ऐसी सियासत यहाँ चल रही है, ऐसा पॉलिटिक्स मोदी जी ने यहाँ पर शुरू किया। लोग देखते हैं और सहन करते हैं। एक बार दो बार अगर ज़्यादा किसी चीज़ की ज़्यादती हुई तो लोग उठ खड़े होते हैं। तो मैं इतना ही करूँगा कि आज जो हम लोग हर जगह जो जा रहे हैं, अब इस इलेक्शन में भी हम पहले Jammu Kashmir में, फिर उसके बाद हरियाणा में, उसके बाद महाराष्ट्र में और झारखंड में, हर जगह Rahul Gandhi जी पहले जाना चाहते हैं, पहुंचना चाहते हैं और पार्टी के विचार को रखना चाहते हैं। तो इसीलिए अगर हमारी सरकार आएगी, हम जॉब क्रिएशन का काम करेंगे, इन्वेस्टमेंट लाने की पूरी कोशिश करेंगे और हॉर्टिकल्चर, टूरिज्म और जो भी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज है उसको बचाने की पूरी कोशिश हम करेंगे। और जो ये हमारी धर्मनिरपेक्ष ताकतों को मिलकर आज हम यहाँ फिर से शांति बहाल करने का काम करेंगे। और मैं इसके लिए मैं राहुल जी से भी विनती करूँगा, वो अपनी बात को यहाँ पर रखेंगे। और हम यही चाहते हैं कि यहाँ पर शांति, समृद्धि, सुख, ये सारी चीज़ें फिर से बहाल हो जाएं Jammu Kashmir में। और आज जो बॉर्डर पे फिर घुसपैठी चल रही है, टेररिज्म चल रहा है, और वो कहते थे पहले कि अगर 370 खत्म हुआ तो टेररिज्म जाएगा, वो जाएगा, ये जाएगा, खुशहाली आएगी। कहाँ खुशहाली है? अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है, बेरोजगारी तो बढ़ रही है, उसके साथ साथ the price rise हो रहा है, महंगाई बढ़ रही है और इनके अत्याचार भी देश में बढ़ रहे हैं। तो इसीलिए हम ये चाहते हैं कि ठीक ढंग से यहाँ पर अपनी एडमिनिस्ट्रेशन लाने के लिए हमारी पार्टी पूरी कोशिश करेंगे और हम आपके साथ हैं, ये कहने के लिए हम आए। अब अब Rahul Gandhi जी आपसे बात करें।
Thank you, Kharge ji. Uh, I'd like to welcome all of you here today. Um, it is our priority in the Congress Party and also in the India Gathbandhan to restore statehood to Jammu and Kashmir as soon as possible. We had expected that this would be done prior to the elections, but okay, elections have been declared. Uh, it is a step forward, and we are hoping that statehood would be restored as soon as possible and the rights of the people of Jammu and Kashmir, democratic rights, will be restored to them. I said earlier in the meeting that this is the first time since independence That a state has become union territories. This has never happened before. Union territories have become states, but it's the first time that a state has become union territory. So we are very clear in our national manifesto as well that it is a priority for us that the people of Jammu and Kashmir and Ladakh get their democratic rights back. Uh, it's always a pleasure for me to come here. I have a very deep relationship with the people of Jammu and Kashmir. Uh, and my message to the people of Jammu and Kashmir is however we can help you, the Congress party is always there. We understand that you're going through a very difficult period, a tough period, and we want to remove violence. जैसे मैंने भारत जोड़ो यात्रा में कहा था, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान हम खोलना चाहते हैं, इज्जत से, रिस्पेक्ट से, भाईचारे के साथ। Thank you very much. We are taking questions. We are just uh,.